नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, दिनांक 29 दिसंबर 2022 से सर पर ताज सजने वाला है, क्योंकि किस्मत ऐसा गुल खिलाएगी कि आप भी हैरान रह जाएंगे देखकर। मित्रों, सर्वप्रथम हम नजर डालें पंचांग पर तो 29 दिसंबर को गुरुवार का वार है, साथ में पौष मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है और पूर्व भाद्रपदा नक्षत्र है। और मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि व्यातिपात नामक योग का निर्माण बन रहा है और यह योग अशुभ है, शुभ कार्य को करने के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। वहीं सूर्य की स्थिति देखें मित्रों तो सूर्य धनु राशि में विराजमान रहेगा, तो वहीं दूसरी ओर चंद्रमा जो है वह कुंभ राशि पर संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का एवं नक्षत्रों की चाल का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, कौन से शुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, कौन से अशुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, क्या सावधानियां बरतनी पड़ेगी, किन चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा, इस वीडियो में हम आपको यही सारी जानकारी प्रदान करने वाले हैं। तो हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा मित्रों, क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपके लिए बहुत ही चमत्कारी उपाय एवं सिद्ध मंत्र लेकर आए हैं जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। मित्रों, सबसे पहले तो आप सभी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। तो चलिए मित्रों, अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों, हमारे गुरु जी कहते हैं कि पेट में गया गया विष केवल एक ही इंसान को मारता है, परंतु कान में गया हुआ विष कई रिश्तों और कई संबंधों को मार देता है। अपने जीवन में कभी भी किसी भी इंसान के कान में विष मत घोलिएगा मित्रों, क्योंकि विष घोलने से जो पाप आपको लगेगा वह पाप नरक से भी बहुत बुरा होगा। यदि चाहते हैं तो किसी के जीवन में दो पल की खुशियां दे, लेकिन विष कभी ना घोलें। तो गुरु जी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो आइए बात करते हैं 24 घंटों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। मित्रों, आपकी जी तोड़ मेहनत और परिवार का सहयोग इच्छित परिणाम देने में कामयाब रहेंगे, क्योंकि आप मेहनत करने से बिल्कुल नहीं घबराते हैं, मेहनत बहुत बढ़िया करते हैं। अब जब मेहनत करेंगे तो परिवार का सहयोग भी आपको मिलेगा, लेकिन तरक्की की रफ्तार बरकरार रखने के लिए मेहनत इसी तरह से जारी रखना है।
मेहनत का अगर आपने एक बार हाथ थाम लिया मित्रों, तो मेहनत आपको वहां पर लेकर जाएगी जहां का आपने सोचा भी नहीं होगा, ऊंचे शिखर पर, सफलता के शिखर पर। आर्थिक जीवन की स्थिति आज अच्छी नहीं कही जा सकती है, क्योंकि मित्रों आज आपको बचत करने में मुश्किलें आ सकती है। ऐसी जगह आपका धन खर्च होगा जहां पर आपने बिल्कुल भी नहीं सोचा था। इस वजह से आर्थिक जीवन थोड़ा सा अस्त व्यस्त रहेगा। ऐसे कामों में सहभागिता करने के लिए अच्छा समय है जिसमें युवा लोग जुड़े हो, क्योंकि युवाओं से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मित्रों, ऐसे कामों में सहभागिता अवश्य लें, क्योंकि आज का दौर प्रतिस्पर्धा का दौर है और जब तक आप अगर उतरेंगे नहीं मैदान में, आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगा कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। रोमांस के लिहाज से दिन रोमांचक है, बहुत बढ़िया समय चल रहा है। आपके प्रेम जीवन में एक अलग ही प्रकार का निखार आपको देखने को मिलेगा और शाम के लिए कोई खास योजना बनाएं और जितना हो सके उतना रोमानी बनने की कोशिश करें। लोगों से जुड़ें, दो बात करें, उनसे कुछ सीखें, क्योंकि यही अनुभव आगे चलकर जीवन में आपके बहुत काम आने वाला है। मित्रों, आपको पता लग सकता है कि आपके बॉस आपसे इतने रूखेपन से क्यों बात कर रहे हैं, तो वजह जानकर आपको वाकई तसल्ली भी होगी और आप अपनी उन कमियों और उन गलतियों को दूर करने का प्रयास भी करेंगे। किसी पार्क में घूमते समय आपकी मुलाकात किसी ऐसे शख्स से हो सकती है जिससे अतीत में आपके मतभेद थे। मित्रों, अब आपको बता देते हैं कि उन मतभेदों को दूर कीजिए, क्योंकि यह जीवन बहुत अनमोल है। रिश्तों को निभाइए, लोगों से जुड़ कर रहिए, प्रेम से दो घड़ी आपस में बात कीजिए। आपके वैवाहिक जीवन के सबसे अच्छे दिनों में से एक यह दिन हो सकता है जो जीवन में आनंद भरेगा। वहीं लगड़े अपाहिज व्यक्ति की सेवा करने से आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगी। लंगड़े और अपाहिज व्यक्तियों को आप कुछ दान में दे दें, कुछ खाने को दे दें या फिर कुछ ओढ़ने को दे दें। विश्वास कीजिए कि खुद पर यकीन ही बहादुरी की असली परख है, क्योंकि इसी के बल पर आप लंबे वक्त से चली आ रही बीमारी से निजात पा सकते हैं। क्योंकि आप जब तक स्वयं को मजबूत नहीं बनाएंगे, स्वयं को मित्रों अपने ऊपर विश्वास नहीं रखेंगे, आत्मविश्वास की नींव नहीं डालेंगे, तब तक आप जो भी करेंगे नकारात्मकता ही मिलेगी। मित्रों, देखेंगे कि दिन के दूसरे हिस्से में आर्थिक तौर पर आपको बहुत बढ़िया फायदा होगा। दिन के दूसरे हिस्से में लोग आपसे मिलेंगे जुलेंगे, आप उनके साथ कहीं बाहर जाने का प्लान बनाएंगे और कार्य करने में भी सफल रहेंगे। आपको बच्चों या खुद से कम अनुभवी लोगों के साथ धैर्य से काम लेने की जरूरत है।
आप में अनुभव है, लेकिन सामने वाले व्यक्ति को अनुभव है या नहीं, इस बात का पता आपको जरूर लगाना है। वहीं मित्रों, आप सभी को बता देते हैं, एक तरफा लगाव सिर्फ आपके दिल को तोड़ने का काम करेगा। इसलिए रिश्ता चाहे कितना भी मजबूत हो, लेकिन कभी भी एक तरफा नहीं रहना चाहिए, क्योंकि एक तरफा रिश्ता बहुत दुख देता है। पेशेवर तौर पर अपने काम की पहचान आपको मिल सकती है। अच्छा काम करेंगे अच्छी पहचान मिलेगी, बुरा काम करेंगे बुरी पहचान मिलेगी। आपके हाथ में है कि आपको किस मार्ग पर चलना है। संगति का विशेष ध्यान रखिए, क्योंकि संगति का गहरा प्रभाव बहुत जल्दी पड़ता है मित्रों। जिन लोगों के साथ आप उठते बैठते हैं उनके साथ रिश्तों को मधुर बनाने की कोशिश कीजिए। जो लोग आपको नीचा दिखाते हैं, जो लोग आपके बारे में बुरा सोचते हैं, उनसे दूरियां बनाने की कोशिश कीजिए। मित्रों, लोगों के साथ बात करने में आप अपना बहुमूल्य समय बर्बाद कर सकते हैं। बातचीत ना करें, ज़्यादा बोल बच्चन करना कभी-कभी बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है। आपको ऐसा काम करने से बचना चाहिए जो जीवन साथी के खराब व्यवहार का नकारात्मक आपके ऊपर असर पड़ सकता है। और मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि भाई बहनों के बीच खटी मीठी नोकझोंक चलती रहेगी, लेकिन यह नोकझोंक एक वक्त के बाद सुलझ जाएगी और घर परिवार में आपसी एवं सामंजस्यपूर्ण वातावरण बना रहेगा। तो आइए मित्रों, अब हम आपको कुछ महत्वपूर्ण एवं चमत्कारी उपाय बताते हैं जो आपके जीवन को कारगर और सिद्ध करने में बहुत सहायक होंगे। मित्रों, बड़े ध्यान से सुनिएगा, हमने यह उपाय आप ही के लिए निकाले हैं। कैसे करना है, क्या करना है और कब करना है। यदि आप एकदम लग्जरी लाइफ पाना चाहते हैं, जीवन में खुशियां ही खुशियां, पैसा ही पैसा पाना चाहते हैं, तो मित्रों शुक्र ग्रह को मजबूत कर लीजिए। बहुत ही सरल सा उपाय है। हर शुक्रवार नहाने वाले पानी में दो बूंदे कपूर के तेल की डाल कर नहाएं। सिर्फ और सिर्फ, ज़्यादा नहीं, ग्यारह शुक्रवार कीजिए। अगर लगे कि उपाय सही काम कर रहा है तो उम्र भर कीजिए और बड़ी गाड़ी, बड़ा मकान और खूब धन का आनंद लीजिए। कुछ नहीं करना है मित्रों, बहुत छोटा सा उपाय है। आप सुबह नहाते तो हैं, बस सिर्फ दो बूंद आपको कपूर के तेल की डालना है बाल्टी में और नहा लेना है।
कोई ज़्यादा धन खर्च नहीं करना है, कोई ज़्यादा भागा दौड़ी नहीं करना है, आपको सिर्फ छोटी सी कपूर के तेल की शीशी लानी है। तो मित्रों, इस उपाय को आप एक बार अवश्य आजमाइएगा, गारंटी देते हैं कि उपाय बहुत कारगर सिद्ध होगा। तो वीडियो की समाप्ति अब यहीं पर होती है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। और मित्रों, दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी मित्रों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा। मिलते हैं आपके साथ अगले राशिफल की।